भारत और ग्रीस दोनों ही प्राचीन सभ्यताओं से जोड़े जाते हैं और दोनों ही पौराणिक कथाओं से भरे हुए हैं। पर सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि दोनों के पौराणिक कथाओं में बहुत सारे समानताएं हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदू और ग्रीक गॉड्स की कुछ ऐसी सिमिलैरिटीज़ के बारे में जो आपने पहले नहीं सुनी होगी। तो सबसे पहली सिमिलैरिटी है zeus और इंद्रदेव के बीच, जहाँ पर greek mythology में zeus को ओलंपियन गॉड्स का रूलर माना जाता है क्योंकि वो सभी गॉड्स के किंग हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, उन्हें स्काई गॉड भी माना जाता है जो स्काई और वेदर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। और सेम zeus की तरह ही Hindu Gods में इंद्रदेव को देवताओं का राजा माना जाता है और वो भी एक स्काई गॉड है जो कि रेन, स्टॉर्म्स और लाइटनिंग को कंट्रोल कर सकते हैं। और तो और zeus और इंद्रदेव के वेपन्स भी एक जैसे हैं, जहाँ पे zeus के पास थंडरबोल्ट है और इंद्रदेव के पास वज्र है, जहाँ पर इन दोनों वेपन्स की पावर आपस में मिलती जुलती भी है। और एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये दोनों ही माउंटेन्स में रहते हैं, zeus mount Olympus पे और इंद्रदेव mount Meru पे। और दोस्तों Hindu Gods में ब्रह्मा, विष्णु, महेश को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और पावरफुल गॉड्स माना जाता है, लेकिन greek mythology में zeus, Poseidon और Hades सबसे ज़्यादा पावरफुल और इम्पोर्टेंट गॉड्स हैं। लेकिन हालांकि इन सभी गॉड्स की शक्तियां आपस में इतनी ज़्यादा सिमिलर नहीं हैं, लेकिन इंडिविजुअली greek gods को Hindu गॉड से कंपेयर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल Hades और यमराज, ये दोनों ही अंडरवर्ल्ड मतलब कि नर्क के देवता हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी सेम है, जहां पर Hades और यमराज दोनों ही लोगों की मृत्यु होने के बाद उनकी सोल का फेट डिसाइड करते हैं। इसका मतलब ये कि अच्छे कर्म करने वाले सोल्स को एलिजियम मतलब कि स्वर्ग में भेजा जाता है और बुरे कर्म करने वाले सोल्स को तारतरस मतलब कि नर्क में भेजा जाता है। और तो और दोनों गॉड्स के पास डॉग्स हैं जो कि नर्क के द्वारों की रक्षा करते हैं। Hades के पास अपना थ्री हेडेड डॉग सेरेब्रस है और यमराज के पास है शर्वर। greek mythology में हर्मिस और हिंदू धर्म में नारद मुनि के बीच में भी बहुत सारी सिमिलैरिटीज बताई गई हैं। और कुछ लोग तो ये तक कहते हैं कि ये दोनों गॉड एक ही हैं जिन्हें अलग-अलग सभ्यताओं में बताया गया है अलग-अलग तरीके से। हर्मिस को गॉड ऑफ मैसेंजर तो कहा ही जाता है, लेकिन उन्हें ट्रैवल और मिसचीफ से भी जोड़ा जाता है और बहुत सारी कहानियों में वो अलग-अलग जगहों पे बहुत ही जल्दी ट्रैवल करके पहुंच जाते हैं। इसके अलावा उन्हें एस्ट्रोनॉमी और म्यूजिक से भी एसोसिएट करा जाता है। हर्मिस की तरह ही नारद मुनि को मैसेंजर ऑफ God हिंदू धर्म में बोला जाता है और ये भी कहा जाता है कि वो कभी सीक्रेट्स नहीं रख पाते हैं। वो एक जगह से दूसरी जगह पे खबर तो फैलाते ही हैं, लेकिन हर्मिस की तरह ही वो गॉड्स पर और दूसरे लोगों पर ट्रिक्स भी प्ले करते हैं ताकि एक बिगर इवेंट को ट्रिगर कर सकें। इसलिए हमने नारद मुनि को कई कहानियों में प्रमुख भूमिका निभाते हुए देखा है। नारद मुनि भी हर्मिस की तरह ही बहुत तेज ट्रैवल कर सकते हैं और उन्हें भी म्यूजिक के साथ एसोसिएट करा जाता है। और नेक्स्ट आता है अपोलो, हीलियोस और सूर्यदेव के बीच की सिमिलैरिटीज। greek mythology में गॉड ऑफ सन अपोलो को माना जाता है, लेकिन उनसे पहले गॉड ऑफ सन का खिताब हीलियोस के पास था।
कुछ लोग अपोलो और हीलियोस को सेम मानते हैं और कुछ लोग इन्हें डिफरेंट भी कहते हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि हीलियोस एक टाइटन थे और जब ओलंपियन गॉड्स ने टाइटन्स को हरा दिया तो गॉड ऑफ सन का खिताब अपोलो को चला गया था। दोनों को ही गोल्डन फ्लाइंग चैरियट के साथ विजुअली रिप्रेजेंट करा जाता है। अब हिंदू धर्म में सूर्य देव को गॉड ऑफ सन कहा जाता है और उन्हें आदित्य और भानु भी कहा जाता है, यानी कि एक ही गॉड के दो नेम हो सकते हैं, just like Apollo and Helios. Suryadev के पास भी एक फ्लाइंग चैरियट है जिसे सात घोड़े मिलके चलाते हैं। और जो आखिरी सिमिलैरिटी है वो है Achilles और mahabharat के बहुत सारे कैरेक्टर्स के बीच। और इन कैरेक्टर्स में जो सबसे पहले आते हैं वो है भीष्म पितामह। दोनों Achilles और भीष्म पितामह अपने अपनी कहानियों के दोनों मेजर वॉर के बहुत बड़े हीरोज रहे थे। और सिर्फ इतना ही नहीं, इन दोनों के मदर रिवर गॉडेसेस थे और इनके फादर दोनों किंग थे। Achilles की माँ रिवर गॉडेस देतिस थी और उनके पिता किंग पेलियस थे। और वहीं दूसरी तरफ भीष्म की माँ गंगा मैया थी और उनके पिता राजा शांतनु। दोनों Achilles और भीष्म पितामह के पास एक बूंद थी, एक वरदान था, जिसके हिसाब से वो जब भी मारे जा सकते हैं जब वो खुद मरना चाहें। और ये दोनों ही कैरेक्टर्स वॉर के दौरान मारे गए थे। अब Achilles को Karna के साथ भी कंपेयर करा जाता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि दोनों के पास एक ऐसा कवच था जिसे भेद पाना नामुमकिन था, जिसके कारण वो दोनों अपनी अपनी स्टोरीज में अमर थे। दोनों ही स्किल वॉरियर्स थे जिन्हें ऑलमोस्ट भगवान या डेमी गॉड्स भी हम कह सकते हैं। और इन दोनों की रिस्पेक्टिव मदर्स ने इन दोनों को वॉर में जाने के लिए मना करा था, जो कि एक और सिमिलैरिटी हो सकती है। और भीष्म और Karna के अलावा Achilles को अर्जुन के साथ भी कंपेयर करा जा सकता है, क्योंकि दोनों ही वॉर से पहले बहुत ही ज्यादा नाखुश थे और वॉर में दोनों ने अपने करीबी लोगों को खो दिया था। जहां पर अभिमन्यु की मृत्यु के बाद अर्जुन ने जयद्रथ को मारने का प्रण लिया था, वैसे ही अपने साथी पेट्रोपोलिस के मरने के बाद Achilles ने हेक्टर को मारने का प्रण लिया था। और एट लास्ट Achilles को भगवान कृष्ण से भी एसोसिएट करा जाता है, क्योंकि दोनों की मृत्यु एक एरो की वजह से हुई जो उनकी हील में जाके लगा था। Achilles और कृष्ण जी का जो सबसे ज्यादा वीकेस्ट पॉइंट था वो थी उनकी एड़ियां। तो ऐसे देखा जाए तो पता चलता है कि Achilles का कैरेक्टर बहुत सारे mahabharat के कैरेक्टर्स का एक मेल है। अब इन दोनों सभ्यताओं में कौन किससे इंस्पायर्ड है ये पता लगाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, लेकिन जितना मैंने इंटरनेट पे पढ़ा है उसके हिसाब से hinduism ग्रीक और रोमन सिविलाइजेशन से बहुत ही ज्यादा पुराना है। तो ऐसे में हो सकता है कि वहां की कहानियां हमारे लिखे हुए ग्रंथों से इंस्पायर्ड हो। तो दोस्तों इसी नोट पे इस वीडियो को एंड करते हैं। तो ये थी कुछ सिमिलैरिटीज हिंदू और Greek Gods के बीच में। अगर जो आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। And till then thank you so much for watching this video.